कांग्रेस चुनाव समिति की बैठक में आज हरियाणा की सीटों पर मंथन होगा। हरियाणा में कांग्रेस 10 लोकसभा सीटों में से 9 लोकसभा सीट पर चुनाव लड़ रही है। 9 सीटों पर आज कांग्रेस चुनाव समिति की बैठक में मंथन होगा। माना जा रहा है कि कांग्रेस हरियाणा में टिकट आवंटन में जातिगत समीकरणों का ध्यान रखेगी। कांग्रेस हरियाणा में जाट समुदाय से दो या तीन टिकट दे सकती है। माना जा रहा है कि रोहतक, हिसार या भिवानी महेंद्रगढ़ सीट पर कांग्रेस किसी जाट उम्मीदवार को उतार सकती है। सोर्सेज की माने तो फरीदाबाद लोकसभा सीट पर कांग्रेस गुर्जर उम्मीदवार भी उतार सकती है। गुरुग्राम और भिवानी महेंद्रगढ़ सीट पर कांग्रेस यादव समाज के उम्मीदवार को उतार सकती है। करनाल और गुरुग्राम सीट से कांग्रेस पंजाबी उम्मीदवार भी दे सकती है। सोनीपत सीट पर कांग्रेस ब्राह्मण या फिर जाट चेहरा उतार सकती है। हिसार सीट से कांग्रेस ने अगर जाट उम्मीदवार को नहीं उतारा तो हिसार से कांग्रेस बीसीए को टिकट दे सकती है। तो कांग्रेस चुनाव समिति की आज बैठक होनी है। इस वक्त मेरे साथ विनोद लांबा जुड़ चुके हैं, हमारे हरियाणा के डेप्यूटी एडिटर है। विनोद, कांग्रेस हो या भारतीय जनता पार्टी, दोनों ही दलों के जो संभावित प्रत्याशी हैं उनकी धड़कनें पिछले कुछ दिनों से बढ़ी हुई होंगी, क्योंकि अभी तक इन दोनों राज्यों में दोनों बड़ी पार्टियों ने अपने टिकट फाइनल नहीं किया है। कांग्रेस के नजरिए से बताएं, आ, क्या आधार हो सकता है, क्या पैमाना हो सकता है टिकट वितरण का?
देखिए धर्मराज, आपने बयान सुने होंगे और कल से लगातार कैमरे पर आकर प्रभारी खुलकर बात कर रहे हैं और खुलकर कह रहे हैं कि छत्तीस बिरादरी को आ, कहीं ना कहीं इसमें शामिल किया जाएगा, टिकट वितरण में कहीं ना कहीं ध्यान रखा जाएगा। आज शाम छह बजे बैठक होनी है। जानकारी फिर दर्शकों के सामने ये भी रख दें पुख्ता तौर पे कि आज हरियाणा का डिस्कशन होना है, यानी कि हरियाणा की नौ सीट जो बची हैं उस पर हरियाणा का डिस्कशन होना है और धड़कनें तमाम उम्मीदवारों की भी बढ़ी हुई हैं, उनसे जुड़े हुए लोगों की भी बढ़ी हुई है और कार्यकर्ताओं की बढ़ी हुई है। पहले खबर ये निश्चित तौर पर बीजेपी को लेकर भी आई थी कि बीजेपी की बैठक में भी हरियाणा को लेकर चर्चा होगी, लेकिन हरियाणा का कोई लीडर अब तक दिल्ली नहीं है, तो अब बीजेपी कम से कम आज कोई क्लैरिटी नहीं हो पाएगी कि डिस्कशन को लेकर। लेकिन कांग्रेस की बात करें तो प्रभारी बार बार बोल रहे हैं कि दो से पांच सीट आज ऐसा हो सकता है कि चुनाव समिति में क्लियर भी हो जाए। जो फार्मूले की बात है, फार्मूले को लेकर भी लगातार बातचीत हो रही है और जो जो छत्तीस बिरादरी की जो बात होती है, आपने सुना होगा कई बार ये नारा दिया जाता है कि छत्तीस बिरादरी की पार्टी है, छत्तीस बिरादरी को सही से मान सम्मान मिलेगा। जातिगत समीकरणों को ध्यान रखकर ही निश्चित तौर पर टिकट देने की तैयारी कांग्रेस की है, ये पुख्ता पता चला है। और इसके हिसाब से अगर जानकारी रख दें तो जाटों को दो से तीन टिकट मिल सकती हैं। रोहतक, हिसार, भिवानी, महेंद्रगढ़ या फिर सोनीपत पे चर्चा है। इन चार सीटों का मैंने नाम लिया, चार लोकसभा सीटों को जहां जाटों की दावेदारी है। ऐसे में दो दी जाएं या तीन दी जाएं, ये देखने वाली बात होगी, उससे ज़्यादा नहीं मिलेगी। और जो सीट का नाम लिया, रोहतक, हिसार या भिवानी, महेंद्रगढ़ और सोनीपत, इन चार पर दावा है। एक गुजर उम्मीदवार को उतारने की संभावना है और काफ़ी हद तक संभव है कि ये फरीदाबाद में जिस तरह से पिछले दस साल की बात करें या फिर उससे पहले की बात करें, गुजर सांसद रहे हैं लगातार फरीदाबाद से, तो गुजर कैंडिडेट अगर कांग्रेस उतारेगी तो उसकी बहुत हद तक संभावना है कि वो फरीदाबाद में ही उतारा जाए। एक यादव यानी कि अहीर को टिकट दी जानी है, वो दो लोकसभा सीटों पर दावा बनता है, जिसमें गुरुग्राम की सीट है और भिवानी महेंद्रगढ़ सीट है। यानी कि अगर यादव को टिकट मिलेगी तो इन दो में से एक सीट पर बड़े आराम से दी जा सकती है। एक पंजाबी कैंडिडेट भी उतारा जा सकता है, जिसमें करनाल या फिर गुरुग्राम का भी जिक्र है। ये पुख्ता सूत्रों से हम जो समीकरण है वो तमाम दर्शकों के सामने रख रहे हैं। एक बात की जाए अगर ब्राह्मण की, तो ब्राह्मण में सोनीपत का भी जिक्र है और इसके अलावा करनाल का भी जिक्र है। करनाल से पिछली बार जो टिकट थी वो भी एक ब्राह्मण चेहरे के तौर पर उतारे गए थे। तो दो सीटों पर एक ब्राह्मण कैंडिडेट, दो में से किसी एक पर ब्राह्मण कैंडिडेट हो सकता है। दो आरक्षित सीटें हैं जिस तरह से अंबाला और सिरसा, वहां तो निश्चित तौर पर इस तरह से अनुसूचित जाति के ही जो उम्मीदवार हैं उनको उतारा जाएगा। हिसार सीट की बात करें तो बीसीए को भी ये सीट मिल सकती है अगर जाट कोटे में नहीं जाती है। तो ये पूरा समीकरण है दस लोकसभा सीटों का, जिसमें रिप्रेजेंटेशन के तौर पर जाट हैं, इसके अलावा ब्राह्मण हैं, इसके अलावा अहीर हैं, इसके अलावा जिस तरह के बीसीए में भी रिप्रेजेंटेशन दे पाएगी कांग्रेस, ये तमाम समीकरण देखे जाते हैं। और राष्ट्रीय स्तर पर भी कोई इसे कहे ना कहे, लेकिन कहीं ना कहीं ओबीसी को कितनी टिकट देनी है, किस समाज को कितना रिप्रेजेंटेशन देना है, कांग्रेस का इस बार का जो फॉर्मूला है पूरा इसी बात पर निर्भर करेगा।
एक सवाल विनोद यहाँ ये भी आ रहा है कि कांग्रेस के जो बड़े स्टॉलवर्ट्स हैं, बड़े नाम हैं, आ, उनको लेकर भी थोड़ा पसोपेश है। उनमें से कौन कौन से बड़े चेहरे चुनाव लड़ेंगे? क्योंकि दीपेंद्र, देखिए दीपेंद्र को लेकर रोहतक तो कंफर्म माना जा रहा है, सुरजेवाला हैं तो सुरजेवाला राज्यसभा के मेंबर हैं, आ, खुद leader of opposition Bhupinder Singh Hooda की बात कर लें या फिर आ, आ, कुमारी शैलजा की बात कर लें, अभी हाल ही में जो पार्टी में शामिल हुए हैं बीरेंद्र सिंह और उनके साहबजादे, इनका क्या रोल रहेगा? तो इन तमाम प्रश्नों के भी जवाब मिलने जरूरी हैं।
देखिए, निश्चित तौर पर ये कहीं ना कहीं कांग्रेस के राष्ट्रीय स्तर पर जो बैठकें हो रही हैं, जो जानकारी निकल कर आ रही है, कांग्रेस चाहती है, कांग्रेस की टॉप लीडरशिप चाहती है कि उनके बड़े दिग्गज हैं वो चुनाव में उतरें। छत्तीसगढ़ का उदाहरण देखें तो छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को भी टिकट दिया गया है और अब तक के वितरण में जिस तरह से जो पहली टिकट थी उसमें कुछ बड़े नाम जरूर निश्चित तौर पर केरल में और बाकी जगह जिस तरह से छत्तीसगढ़ की जो बात की जाए वहां टिकट वितरण में ऐसे नामों को लाने की बात थी।
हम्म।
हरियाणा में हरियाणा में पिछली बार यही फॉर्मूला था। आप सोनीपत का जिक्र कर लीजिए, सोनीपत में भूपेंद्र सिंह hooda लड़े थे, अंबाला का जिक्र कर लीजिए, कुमारी सैलजा लड़ी थी। इसके अलावा अब ये देखना होगा कि क्या इन दो नामों पर ही राज्यसभा का आपने बिल्कुल सही वाक्य एक सही तरीके से डिस्क्राइब किया कि अगर रणदीप सुरजेवाला की बात करें तो वो भी राज्यसभा हैं, किरण चौधरी की बात करें तो किरण चौधरी खुद लोकसभा चुनाव नहीं लड़ती हैं, उनका विधानसभा चुनाव में लड़ने का रुख रहता है।
हम्म।
श्रुति के लिए टिकट मांगती हैं महेंद्रगढ़ भिवानी लोकसभा सीट से। ऐसे में सैलजा दो आरक्षित सीटों में से किसी एक सीट पर बड़े आराम से लड़ सकती हैं, क्योंकि दोनों ही उनके कार्यक्षेत्र की सीटें रही हैं, यानी कि अंबाला में भी दावा कुमारी सैलजा का बनता है और इसके अलावा बनता है सिरसा में भी। लेकिन खुद कुमारी सैलजा ने जो ऑन कैमरा आकर तमाम मीडिया से कहा है, उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि मेरी इच्छा तो विधानसभा चुनाव लड़ने की है, अगर पार्टी कहेगी तो पार्टी की बात मानी जाएगी।
हम्म।
यानी कि पहली प्राथमिकता सैलजा की नहीं है कि लोकसभा चुनाव लड़ा जाए, और पहले लड़े हैं, सोनीपत लड़े हैं, अंबाला लड़े हैं, जिस तरह से मैंने जिक्र किया।
हम्म। हम्म।
अभी महत्वपूर्ण होगा कि अगर एक कोई फॉर्मूला टॉप लीडरशिप की तरफ से आता है, यानी कि कांग्रेस आला कमान की तरफ से आता है, तो उसकी जद के, उसके दायरे में, उसकी जद में क्या जो तमाम बड़े नाम है, तीन चार जो नामों पे हम डिस्कशन कर रहे हैं, क्या सबको ही चुनाव लड़ाया जाएगा?
हम्म।
क्योंकि सोनीपत से पिछली बार भूपेंद्र सिंह hooda को चुनाव लड़ाया गया था, अंबाला से किरण जो कुमारी सैलजा है वो चुनाव लड़ी थी।
हम्म। बहुत बहुत शुक्रिया विनोद आपका इस पूरी बातचीत के लिए, इस पूरी जानकारी के लिए। शाम को बैठक होनी है और इस बैठक के बाद बहुत हद तक स्थिति स्पष्ट होगी।